मुंबाई पूलिस ने फेक रेजटोर्ड कारों को जब्त किया है इसी मामले में कॉमेडियन कपिल शर्मा को आज पूछ ताश के लिए क्रिमिनल इंटेलिजन्स यूनिट की API सचीन वाजी ने बुलाया है कपिल जल्दी पूर्स ताश के लिए API दफ्तर पहुंचे थे मेले जानकारी के अनुसार कॉमेडिन कपिल शर्मा को मुबाई पूलिस की क्राइम ब्रांच ने समन भेजा था ये मामला कार डिजाइनर दिलिप छबाडिया के खिलाफ दर्ज धोखादरी के केस से जुड़ा हुआ है दरसल कपिल शर्मा ने कार डिजाइनर कपिल छबाडिया के खिलाफ केस दर्ज कराया था कपिल ने दिलिप पर धोखादरी का आरूप लगाया था अब उन्हें गवाह के तोर पर बयान दर्ज करने के लिए बुलाया गया है ये जानकारी मुंबाई पुलिस ने दी है अब तक इस मामले पर कपिल की ओर से प्रतिक्रिया भी आई है फिलहाल आधिकारिक बयान आने के बाद ही पूरा मामला साफ होगा बता दे कि कपिल शर्मा शो लोगों के बिच काफे पॉफलर है शो का नाम दे कपिल शर्मा शो है कपिल शर्मा अपने इस शो से लोगों को खूब हासी का डोस देते हैं बारति सिंग का नाम ड्रग केस में आने के बाद भी कपिल शर्मा शो में चर्चा आ गये थे कई लोगों ने कपिल को खूब ट्रोल भी किया था वैसे कपिल सोशल मेडिया में काफी चर्चा वे रहते हैं इन दिनों ये भी चर्चा है कि वो जल्दी दुबारा पापा बनने वाले हैं बता दे कि कॉमेडी के किंग कपिल शर्मा अपना डिजिटल डेब्यू करने वाले हैं कॉमेडियन एक्टर कपिल शर्मा ने सुमौर को ट्विटर के जरीए इस बात की जानकारी दी थी कपिल ने लिखा था कि शुब समाचार को इंगलिश में क्या कहते हैं किरिपया जरूर बताएं इसके अलावा एक और ट्विट में कपिल ने लिखा है कि कल मैं एक सुब समाचार साजा करने वाला हूँ उसके बाद से कपिल शर्मा जबाज मुंबाई में पहुँचे थे अपनी गवाही देनी तो उसके बाद से उन्होंने पत्रकारों से भी बात की क्या कुछ बात किया उन्होंने आई खुद सुनते हैं आप आराम से बात करेंगे तो मैं बोलें नहीं तो ऐसे हो लेडी बिचारी उनको धक्याइट की थी जी जी आपके किस विशे में क्या कुछ नहीं पर पुलाया था सर एक केस था मेरी वैन का जो हमने जनको हमने लुक ह्टा क्या था था हॉनको फोली से अंकूस ने किसी और भी किस में रेस्ट किया तो उनको दोजह ने उसकी स्टेटमेंट के लिए मुझे Hem olması विए था वो मुझे बदर ने, मना में भागादें मिलता हो